हालो एब्रीवान गुद मॉणिंग केसे आप सब त्वार्षा करते हैं सभी ठीक होंगे सबस्त होंगे और मस्त होंगे तो मैं आई हूँ जमीन पर देख सकते हैं पूरा इदर का आलत देख सकते हैं और बाबू इदर रख दे उसको तो मैं थोड़ा साग उठाऊंगी देख सकते हैं यहां पर बड़ा बड़ा हो गया है तो थोड़ा थोड़ा करके हम उठाएंगे एक दो फ्टो पत्ता पत्ता करके तो यह हम उचाएंगे और मैं आज बहुत ही बुरी तरीके से गिरी बाबू को लेकर तैंक गड बाबू को कुछ नहीं हुआ लेकिन मेरा पूरा गुटना में छिल गिया है वो भी जो ऐसा होता है न बल दो फीट उसमें से गिरा मैंने इसा करके गिरा है बहुत ही बुरी तरीके से और देख सकते कितना धूप है मेरा बेटा न एकदम परिशान कर रहा था बाहर आने के लिए तो मैं सोचा कि धूप दे रहा है कुछ दिन से इधर अभी थोड़ा कीचर कम हुआ है तो चले आते हैं तो थोड़ा साग भी लेके जाती हूँ और ये गर्मी का मौसम में ये साग खाना अच्छा होता है क्योंकि पे ठंडा होता है तो सोचा कि लेके जाते है थोड़ा और इसका पापा का भी टाइम नहीं होगा आज कल तो पुझा सामने है ना द्यूटी ज़्यादा है इसकी बज़े से तो जल्दे से हम चले तो यहाँ पर मैं इधर इस तरीके से पारौने वाली थी इधर जाओंगी बोलके तो वाल में उठने के लिए वो सोचा तो उस तरफ जाके गिरा है मतलब एदर पेड़ वाल का पीछे मतलब घर का पीछे जाके गिरा मैंने बहुत बुरी तरीके से हुआ वाल